नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम शिवंपाल है और आज हम फिर से एक नई वीडियो लेकर आएं और हाँ अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो उसे सस्क्राइब कर लीजिए to get latest information of our channel जैसे कि आपको पता है सर्दियों का मोसम है और खाने पीने के लिहाद से best माना जाता है इस मोसम में सबजियों की इतनी variety मिलती है कि बस पूछे मत इसमें जो सबसे बेहत खास है गाजर गाजर की सबजी सला, जूस या सूप किसी भी तरह से डाइट में सामिल किया जा सकता है और भारत के लोग गाजर का हलवा कितना पसंद करते हैं इसे बतानी की जरूरत नहीं है लेकिन क्या आप जानते हैं कि गाजर एक औजडिय गुणों से भरपूर है आयरुएद में तो गाजर को कई मरजों की एक दवा कहा गया है गाजर से भरपूर मात्रा में कैरिटिनॉइट्स, पोटेशम, विटामीन A, विटामीन E जैसे धेरो पोशक तत्त पाय जाते हैं जो हमारे शरीर की युमिनिटी बढ़ा कर हमें गंबीर विमारियों से बचाते हैं अगर आप भी उन लोगों में शामिल है जो गाजर को भाव देना पसंद नहीं करते तो एक बार इसके गुण के बारे में जरूर जान लीजी आज की भागती दोड़ती जिन्गी में सबसे जादा असर अगर किसी चीज पर पहुँचा है तो हमारा लाइफस्टाइल जाने से कैंसर सेल विक्सित नहीं हो पाते हैं गाजर में भरपूर मात्रा में कैरिटनोइट पाया जाता है जो शरीर की इमिनिटी बढ़ा कर बिमारियों से लड़ने की तागत देता है इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन प्रोस्ट्रेट और ब्रेस्ट कैंसर से बचाव करता है गाजर दिल को सेहत मंद बनाए रखने का काम भी करता है दरसल गाजर में भरपूर मात्रा में बीटा कैरोटीन अलफा कैरोटीन और लाइकबिन जैसे एंटी आक्सिडेंट पाये जाते हैं जो कॉल्स्टोल लेवल बढ़ने नहीं देते और हार्ट अटेक के खत्रे को कम कर तक कंट्रोल रखता है इसमें मौदूद पोटेशम बलड प्रेशर को घटने या बढ़ने नहीं देता गाजर कई बीमारियों का रामबान इलाज है गाजर खाने से गठिया पीलिया और अप्चे यानि की इंडाइजेशन से छुपकारा पाया जा सकता है गाजर हड्यों क के मरीज को रोजाना घाजर खाने की द prues दी जाती है गाजर में आईरन को अच्छी खासी मात्रा होती है यहीं यहीं इसमें विटामीन एबी पाया जाता हो जो नयाएखून बनाने काफी मददगार है यहीं वज़ा है कि अनेमियों के मरीजों को को गोग ब्लड फ्रों को कम करने में मदद करता है गाजर में भरपूर मात्रा में विटामीन ए पाया जाता है आखों की अच्छी सेयत के लिए विटामीन ए बहुती जरूरी है यही नहीं गाजर में मौझूद बीटा कैरोटीन मोत्या बिंद से आखों की रक्षा कर उनकी देखबाल करता है जिन और कील मुहासों से छुटकारा मिल जाता है इसी के साथ धन्यावाद अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको हमारा चैनल सस्क्राइब करना ना भूले और अपने टॉपिक्स को हमारे कमेंट बॉक्स में टाइप करें जिससे हम आपके लिए एक और अच्छी और लाबदायक वीडियो ला सके इसी के साथ नमस्कार